दोस्तों, अगर आप भी कोई फॉर्म भरते हैं और उसमें photo signature या डॉक्यूमेंट अपलोड करने में आपको प्रॉब्लम होती है तो ये वीडियो खास तौर पर आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही आसान तरीका बताने वाला हूं जिसकी मदद से आप घर बैठे ही अपनी photo signature या किसी भी डॉक्यूमेंट को उसी की फॉर्म के अकॉर्डिंग Edit कर सकते हैं और उसको अपलोड कर सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि किसी भी फॉर्म में क्या क्या रिक्वायरमेंट होती है किसी भी डॉक्यूमेंट को Edit करने के लिए। तो सबसे पहला है photo साइज़, जिसमें कि आपको एक लिमिट दी जाती है बीस से सौ के बी या फिर सौ से दो सौ के बी। अलग अलग फॉर्म में अलग अलग रिक्वायरमेंट होती है। पिक्सल साइज़ से रिलेटेड रिक्वायरमेंट होती है, डायमेंशंस होती है जिसमें कि आपको किसी किसी फॉर्म में सेंटीमीटर में सेट करना होता है और किसी किसी फॉर्म में आपको फ़ोटोज़ को इंचेस में सेट करना होता है। डी पी I यानी कि डॉट पर इंच की सेटिंग होती है और फॉर्मेट होता है जिसमें कि आपको जे पी जी या फिर जे पी ई जी में आपको photo को रखना होता है। तो सबसे पहले आपको एक वेबसाइट में जाना पड़ेगा जिसका नाम है I am resizer. जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको ऑप्शन आता है अपलोड इमेज का, और इसमें आप नीचे जब जाएंगे तो यहाँ पे देखेंगे किस तरह से आपको विड्थ है, हाइट है, आपको इंचेस में सेट करने के लिए आता रहता है, सेंटीमीटर में सेट करने के लिए आता है, एम एम एंड पिक्सल में आपको यहाँ पे ऑप्शन देता है। उसके बाद आपको फॉर्मेट होते हैं J P G, J P E G और ये सारी चीज़ें। एंड then आप एडिशनल सेटिंग में जब आप जाते हैं तो यहाँ पे आपको फाइल साइज़ से रिलेटेड जो भी चीज़ें होती हैं वो आपको यहाँ पे मिल जाती है, जिसमें कि आपको के बी में सेट करना है या फिर एम बी में सेट करना है, बाइट्स में सेट करना है, और डी पी I का भी इसमें ऑप्शन आ जाता है। तो सबसे पहले हम लोग एक फ़ाइल सेलेक्ट करते हैं और उसको Edit करके देखते हैं। तो यहाँ पे सिलेक्ट फाइल्स पे जाएंगे और सिलेक्ट फाइल पे जाने के बाद आपको ब्राउज़ पे जाना है एंड ब्राउज़ पे जाने के बाद आपकी जितनी भी फाइल्स होगी यहाँ पे आ जाएंगी। आप इमेज पे जब आप टच करते हैं तो आपकी जो इमेज होगी सबसे ऊपर वो आ जाएगी। तो सबसे पहले हम लोग अपनी पासपोर्ट साइज़ photo लेते हैं और इसको लेने के बाद यहाँ पे देखिए ये photo आ गई है। अब हमें इसकी सेटिंग करनी है। इसकी विड्थ हमें रखनी है थ्री पॉइंट फाइव और हाइट हमें रखनी है फोर पॉइंट फाइव। तो यहाँ पे आप करते हैं तो यहाँ पे सेटिंग ऑटोमेटिक हो जाती है। और इंच में अगर आपको रखना है तो यहाँ पे इंच में रखेंगे। किसी किसी फॉर्म में आपको सेंटीमीटर में मांगा जाता है तो आप सेंटीमीटर में सेट कर देंगे। और जब आप नीचे जाते हैं तो यहाँ पे देखते हैं फॉर्मेट का ऑप्शन है J P G, J P E G, P N G, P D F. तो किसी भी फॉर्म में अगर आपको रखना है आप यहाँ पे सेटिंग सेट कर सकते हैं। जब आप शो एडिशनल सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पे आपको फाइल साइज़ का ऑप्शन आता है। तो यहाँ पे फाइल साइज़ में आप अगर आपको इसको हंड्रेड के बी रखना है तो हंड्रेड के बी रखेंगे और डॉट पर इंच में अगर सेट करना है तो दो सौ डी पी I ज़्यादातर फॉर्म में आपकी मांगी जाती है, तो आप डॉट पर इंच दो सौ डी पी I रख सकते हैं। ये सब करने के बाद आप वापस से ऊपर जाएंगे और ऊपर जाने के बाद आप नेक्स्ट डाउनलोड पर क्लिक करेंगे। और जब आप डाउनलोड पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर नीचे प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है और ये कंप्लीट प्रोसेस होने के बाद आपकी जो फाइल है वो ऊपर डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी और चौरानवे पॉइंट चार चार के बी की जो फाइल है वो हमारी डाउनलोड हो चुकी है। तो जब हम इसको ओपन करते हैं तो देखते हैं कि किस तरह सेटिंग आई है। तो ये जो photo है वो हमारी तैयार हो गई है और इसकी क्वालिटी भी है वो हमारी ज़्यादा डल नहीं हुई है। तो आप इसको आसानी से किसी भी फॉर्म में इसको अपलोड कर सकते हैं। इसी तरह से अगर हम signature की बात करें तो signature भी आपको उसी तरह से सेटिंग करनी होगी। आप वापस से जाएंगे और यहाँ पे फ़ाइल सेलेक्ट करेंगे और फाइल सेलेक्ट करने के बाद आपका जो भी signature होगा उसको आपको Edit करना होगा। और यहाँ पे इमेज पर टच करने के बाद हमारा यहाँ पे signature आ जाएगा। और signature आप जैसे आएगा तो देखिए इस तरह से हमारी दबी दबी signature लग रही है। तो इनको हमें सेट करना है। और जब भी signature की जो डायमेंशंस होती हैं, ज़्यादातर हमारी विड्थ होती है वो फोर पॉइंट फाइव होती है और हाइट जो होती है वो हमारी टू पॉइंट फाइव के अराउंड होती है। तो यहाँ पे जब आप इसको सेट करते हैं तो यहाँ पे ये देखिए हमारी जो सेटिंग है वो हो गई है, हाइट की सेटिंग हो गई है। जे पी जी में ही रखना है हमें। फाइल साइज़ जो होता है वो signature का कम होता है तो हम इसको ट्वेंटी के भी रखते हैं और डी डी पी I जो है वो सेम रहना चाहिए। तो यहाँ पे जब हम जाते हैं तो ये हमारी सेटिंग हो गई है। इसको भी वापस से हम नेक्स्ट डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो हमारी फ़ाइल जो है ऑटोमेटिक यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगी। और जब डाउनलोड हो जाएगी then उसके बाद से हम इसको जो है किसी भी फॉर्म में अपलोड कर सकते हैं। तो ये बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों। इसके लिए आपको किसी भी लैपटॉप की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कोई भी साइबर कैफ़े जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप आसानी से कोई भी डॉक्यूमेंट जो भी आपको अपलोड करना है उसको अपने mobile के थ्रू ही आप उसको Edit कर सकते हैं और उसको आसानी से अपने किसी भी फॉर्म में अपलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, हेल्पफुल लगी हो तो आप कमेंट में हमें बता सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है किसी भी चीज़ को लेके तो आप वो भी मुझसे पूछ सकते हैं। तो जल्दी मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।